छुट्टिया मनाने गए दिपिका रणवीर ने धेर सारा आराम किया और जम कर हेल्जी फूट खाया जिसकी तस्वीर उन्होंने अपने इंस्टरग्राम पर शेर की लेकिन आप वो दोनों वापस लौट आए हैं और वालेंटाइन्स पर क्या खास करने वाले हैं इसका दोनो दिपिका हाँ था में मुंबई एरपोर्ट पर रणवीर और दिपिका दिखाई दिये चहरे की रोनक खुशियां बया कर रही थी कैजूल ड्रेस में आखों पर चश्मा लगाए दोनों कपल कूल लग रहे थे चुट्टिया मना कर लौट रहे दोनों को एरपोर्ट पर कैम और अपने ही अंदाज में उनका स्वाधिक करने की कोशिश की भले ही दिपिका साथ में थी लेकिन कैमरे के लिए मसाला रणवीर सिंग से ही मिलता है मीडिया की लाख गुजारिश के बावजे उद रणवीर सिंग नहीं रुके बलकि आगे बढ़ते रहे पहले से खड़ी गारी में उन्होंने पहले दिपिका को बिठाया और फिर खुद बैठ गए एरपोर्ट से गारी तकी सफर के दौरान दिपिका बगार कुछ बोले बस लगातार मुस्कुराती हुई अपनी ही दुनिया में गुम रही रंबीर दिपिका भले ही वैलेंटाइन्स डे पर मुंबई लोट आए हैं लेकिन इससे पहले दोनोंने पूरा हफ्ता सिर्फ एक दूसरे के साथ गुजारा जिसकी कहानी उन्होंने उन रोमैंटिक तस्वीरों से बया की जिसमें वो ना होकर भी अपनी लव स्टोरी कह रह कभी दो साइकल तो कभी दो चाते तो कभी रेट पर दो जोडी चपल के साथ दोनों शादी के बाद अपने गहरे होते प्यार को बया कर रहे थे कुछ दित पहले दिपिका का बुर्थि ने था लेकिन उनकी फिल्म रिलीज होने वाली थी इसलिए उस मौक्ते पर वो कही नहीं गई लेकिन वैलन्टाइन्स वीक पर वो एक ब्रेक लेकर छुटिया मनाने निकल गए और आज वैलन्टाइन्स दे पर मुंबई भी लौट आई और अब दोनों के फैंस को उनके इस खास दिन के तस्वीरों का इंतिजार है वैलन्टाइन्स डे पर दिपिका और रंडी जहां छुटिया मना कर मुंबई लौट आए हैं वहीं अनुश का शर्मा इस खास दिन को विरात कोहली के साथ मनाने के लिए नियूजिलेंड पहुँच गई है फ्रिकेटर शमी ने उनकी और विरात कोहली की एक तस्वीर शेयर की जिसमें वो एक दूसरे के गले में बाहर डाले खड़े नजर आ रही है कर दो